नमस्कार मैं हूँ प्रिया और मेरे साथ यां मौदूद है मेरी कलीक निकेता हम दिल से हंदुसतानी है और हमारे कपड़े हमारी सब्दा हर चीज हंदुसतानी है मैं अपने घर पर अपने जहां जहां भी जाती हूं वहां traditional वेर मत्पसंद करती हूं पहनना आजकल westernization हमारे इंडियन पे बहुत जादा effect कर रहा है हम हर चीज अडॉप्ट कर रहे हैं चाहे उनकी technology हो या tradition हो और ऐसा ही एक tradition आजकल चला है फटी jeans का चाहे वो लड़का हो या लड़की, आम आदमी हो या खास आदमी हर कोई उसे पहनना पसंद कर रहा है हमारे बड़े भुज़ूर्गों को यहाँ पे इस पे अपत्ती होती है वो अक्सर यह बोलते हैं कि तुमने ऐसे फटे कपड़े क्यों पहन रखे हैं क्या तुमारे पास पैसे नहीं थे सही कपड़े खरीदने के लिए इसी बात पर आज हम अपने कलीक निकिता के साथ चर्चा करेंगे हम ट्रेडिशनल वेर करें इंडियन का जो ट्रेडिशन है उसे आगे बढ़ाएं ना कि वेस्टनाइजिशन को अडॉप्ट करके उनका ट्रेडिशन आगे बढ़ाएं टेकनो लॉजी की बात है तो टेकनो लोजी एक अलग चीज़ है और ट्रेडिशनल अलग चीज़ है यह दोनों अलग अलग चीज़ है तो मैं जानना चाहती हो कि निकिता के इसके बारे में क्या विजार है Row जैसे ही हमारा हिंदु धर में कहते हैं कि हमें चीजों को एक्सेप्ट करना चाहिए वैसे हम चीजों को एक्सेप्ट करते हैं नहीं उसको अपनी जंदगी साथा है मेरा यह मानने है कि हम ट्रेडिशन को पूरे हर तरीके साथा दे जैसे हम लोग accept करते हैं वैसे और accept करें हम चीजों को technology भी हम लोग accept कि और साथ हम लोग काफी नहीं नहीं चीज़े एक्सेप्ट कर रहे हैं और वैसे मैं भी यह चाहती हूं कि जैसे कि हम लोग independent हो रहे हैं आगे new age society को जा रहे हैं वैसे अपने रहने सहने को भी हम इप्रूफ कर रहे हैं और वैसे नहीं है और घर से लेके बहार ते वित्ता सब नहें आ रहे हैं तो पहने के मादने मेरा मानने कि हमें अपने हम थाथ से improvise करना चाहिए चीजों को एक्सेट करना चाहिए, ठीक जिस नेगिटिव बोलेंगे लो लेकिन हमें जुस चीज को नेगिटिव नहीं लेना चाहिए जह परएगर तजी इंड निडिक का फाइदा है यहाँ पर अगर पर कट लग जा रहा है तो हाँ यहाँ लोग का एर क्रॉस हो रही है वेंसे क्या आभर होते हैं तो ऊहमसे हम कैसे बच सकते हैं वह स्षण आप sixteen लेवा कंड़स या क्या ही एंस स्पेस मिल जाताइए तो एइड़ोस होने से हमारी पॉलर्डिज माड़नों वी टर न सफ्टरीय लोगा नजर में रखना चाहिए ना कि आप पूरा ही सब चीज पूरे डॉप्ट कर लेंगे और अपनी इंडियन जो वह है ट्रेडिशन है उसको पूरी तरीके से भूल जाएंगे आप मैं आपकी बात से सहमत हूँ लेकिन जैसे की मेरी जीन्स के हर जीन्स पांसु रुपे से लेके लाख रुपे तक मिल सकती है और वैसे एक जीन्स है जो डीजल कंपी ने मनाई थी जो लाख रुपे की पिकी थी तो हम लोग अपनी अफॉर्डबिल्टी के साफ से ले भी सकते हैं और रही बात हमारी जॉप की एक जॉर्नलिस्ट की जॉप घूमना पिरना है तो वैसे भी अगर मैं कहीं भी जाओंगी तो मेरे जीन्स को उत्ता गंदा होने का तुक नहीं है और वो असानी से मैं धूल भी पाहूंगी एफॉर्डबिल्टी की जहां बात है तो वहां स अपनी कलीक निकिता से बात करने के बाद मेरा नजरिया भी कुछ बदला है मुझे लगा है कि जो हम कपड़े पहनते वो हमारी चॉइस होनी चाहिए पूरे हम डिपेंडेंट होने चाहिए कि हमें क्या पहनना है और क्या नहीं पहनना है लोग हमारे बारे में क्या सोचते हैं इसे हमें ज़्यादा फर्क नहीं पढ़ना चाहिए